दे रहा होगा 305 उर्पिया MRP लिखी हुई है और यह आजमगर की मंडी से मुझे मिला है मातराथ रुपे का कितना परसेंट कमिशन आप खा रहे हो यह ऐसा क्यूं है इस पे भी चर्चा होती है यह देखे आई भी सेट है जिसके माध्यम से गुलकोज बलड वैगर है चर्थ इसे कहते हैं इस पे जो MRP लिखी हुई है वह 179 और यहां आप देख सकते हैं 179 रुपे कि यह आई भी सेट मुझे पड़ी है मातर बार रुपे की फिश्टर वीगो सेट लगाने के बाद जो उस पे टेप लगाया जाता है यह मुझे पड़ी है 6-7 रुपे की और इस पे MRP 71 रुपया 50 परिसा यहां भी आप देख सकते हैं मैं इसलिए आपके बीच आया हूँ इसी प्रकार से बहुत सारे हजारों दो तीन हजार दवाएं ऐसी हैं जो सो रुपे की दवा है तीन हजार की बिक्ति हैं बाइकिल ढगा जब आपका आपरेशन होता है जिससे आपका सिला जाता है वह 1.500 रुपे का आता है उसकी MRP 1045 पर आप यहां देख सकते हैं उसी प्रकार से लंग एकसासाइजर 1.500 रुपे का आता है जिसका प्रिंट रेट है 690 रुपिया बुखार में जो पहरा सीटा माल की जो बोतल आती छोटी सी वह 50 रुपे की आती है और उसकी MRP यहां आप देखें MRP 522 रुपिया है कमर की बेल्ट जो 100 रुपे की आती है उसे 500-600-700 रुपिया प्रिंट और तो और जब किसी की हड़ी तूटती है तो जो राड पड़ता है राड अधिक्तम रेट राड का 500 से लेके 1500 रुपिया तक अलग-अलग ब्राइटी है 500 से 15 लेकिन आपको 5000 से 20 रुपिया 25 रुपिया चार्ज किया जाता है आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अरे भाई डॉक्टर लगा रहे हैं तो देखिए डॉक्टर जब आप अस्पताल में भरती होते हैं तो बेड चार्ज अलग, नर्सिंग अलग, जांच की फीसे अलग, व 100 रुपे की दवा, एक दवा मैं देखा, ला नहीं पाया उसको, 100 रुपे की दवा उसकी मारपी 2000 रुपिया लिखी हुई थी, हजारों दवाईया है, आपको लूटने का काम कर रहा है, मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये नहीं है, कि इस पे 305 का प्रिंट छपा हुआ मुद्दा ये है, कि इसे छपने किसने दिया, जिसे हमने चुन कर भेजा, क्या हो दलाली खा रहा है, कमिशन खा रहा है, 8 रुपे की 305 रुपे का प्रिंट छपने क्यों दे रहा है, ये चोरी से थोड़ों न भीक रही है, खुले आम भीक रही, तो ये जिम्मेदारी सरका की है, इसलिए मैं कहा रहा हूँ, कि आईए, और ये मुद्दा किसी सपा, भाजपा का अंग्रेस, किसी नेता का थोड़ों न है, ये भारत के 140 करोर जंता से जुड़ा हुआ मुद्दा है, आपको आगे आना होगा, और आगे आने के लिए, आपको इस वीडियो को अधिक स सेयर करवाना होगा, अधिक से अधिक लोगों को बताना होगा, इसलिए नहीं कि मेरा ये परचार हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, इस मुहीम को, जब ये वीडियो सेयर होंगे, सोसल मीडिया एक ऐसा प्लेट फार्म है, जिससे सरकारे हील जाती है, आज मैं इस सीच को ल करता हूँ, सरकारों को जंता से डरना चाहिए, जंता को सरकारों से नहीं डरना चाहिए, तब मैं आपके बीच कहने आया हूँ, कि आए, मेरे इस मुहीम को आगे बढ़ाएं, कि बात 305 रुपे की नहीं है, बात उस गरीब की है, उस रिक्सा चालक की है, जो दिन भर में सा आपके बीच कहा लेगा, और आई भीच का चार्ज कर लेगा, यह सब मिला के 600 रुपे हो गया, यानि उसकी देड़ दिन की दिहारी में, अभी तो गुलकोज लगा ही नहीं, दवा कोई उसने खाया ही नहीं, बेट का चार्ज हमने बताया नहीं, अस्पताल का चार्ज हमने बताया नहीं, देड़ दिन की दिहारी उसकी केवली इस तीन आइटन से चलीगे, आगे की दवा कहां से आएगी, तब उसका बाप खेद बेचेगा, उसकी बीबी गाहना बेचेगी, इस तरह का लूट खसो, और मैं तो कहता हूँ, सरम करो ऐसा करने वाले लोगों, आठ र इनकी दिहारी केवली इन तीन की जोकी लग जाती है, कुछ तो सरम करो, कुछ तो सोचो, स्वास्त, सिख्षा, सेवा का छेतर है, लेकिन आपने इसे लूट का अड़ा बना दिया है, सरकारों के मीली भगत से ऐसा हो रहा है, तो मेरा निवेदन है आप लोगों से, किस